नमस्कार, City Post Live में आपका स्वागत है। मैं अभिनव कुमार आपके साथ हाजिर हूं। Loksabha चुनाव होने में बस कुछ ही दिन रह गए हैं, लेकिन सीट बंटवारे को लेकर अभी भी दांव पेच जारी है। बिहार में mahagathbandhan ने वैसे अभी कोई निर्णय नहीं लिया है। हालांकि कयास यही लगाए जा रहे थे कि congress की रैली के बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा, लेकिन अभी भी तस्वीर धुंधली नजर आ रही है। वहां वहीं झारखंड में Loksabha चुनाव के पूर्व विपक्षी पार्टियों ने mahagathbandhan के स्वरूप को अंतिम रूप दे दिया है। इसकी जानकारी सबसे पहले congress के प्रदेश प्रभारी आरपीएन सिंह ने ट्वीट के माध्यम से दी। congress के मीडिया प्रभारी राजेश ठाकुर ने बताया कि Loksabha चुनाव में congress अधिक सीटों पर लड़ेगी तो विधानसभा चुनाव झामुमो के नेतृत्व में लड़ा जाएगा, जिसके नेता हेमंत सोरेन होंगे। गुरुवार देर शाम congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन के साथ सोशल मीडिया पर तस्वीर शेयर करते हुए इस पर अपनी मुहर भी लगा दी। congress झामुमो, झामुमो और राजद के बीच सीटों का बंटवारा लगभग हो चुका है। congress को सात, झामुमो को चार और झामुमो को दो और राजद के खाते में एक सीट आई है। इस फैसले के साथ ही mahagathbandhan में विरोध की सुगबुगाहट भी शुरू हो गई है। दिल्ली में राहुल और हेमंत की गलबहियों से इतर रांची में mahagathbandhan के अन्य दलों ने विरोध का बिगुल फूंक दिया है। झामुमो के बाबूलाल मरांडी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि तीन सीटों से कम उन्हें कुछ भी मंजूर नहीं है। राजद को चतरा सीट मिली है, लेकिन पलामू सीट पर भी वह दावा कर रहा है। वहीं वाम दल ने भी हजारीबाग सीट से हर हाल में लड़ने की घोषणा की है। ऐसे में mahagathbandhan की गांठें उलझती नजर आ रही है। अगर ये खबर आपको अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह का वीडियो आपको मिलता रहे। तब तक के लिए आप देखते रहिए हमारे YouTube channel City Post Live. नमस्कार।